नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका साथी कपिल तिवारी आज आपके सामने राजस्थान करंट अफेयर 14 अगस्त 2023 को लेकर प्रस्तुत हुआ हूं। इस सेशन में अपने जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं राजस्थान करंट अफेयर से, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मेरा प्रयास रहेगा कि आपको सात या दस मिनट के अंदर अंदर राजस्थान करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। अगर मेरे द्वारा यह प्रयास किया जा रहा प्रयास आपको पसंद आ रहा है तो साथियों इसे लाइक और शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में भी आप कमेंट बॉक्स कमेंट करके अपना सुझाव दे सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले राजस्थान करंट अफेयर 14 अगस्त 2023 से अपने इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न है, सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये आपको प्रतियोगी परीक्षा में देखने को मिल सकता है। Question है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस डीवीआई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में हुई मीटिंग में राजस्थान हाई कोर्ट में कितने जजों के ट्रांसफर करने की सिफारिशें की गई है। इंपॉर्टेंट है, लगा लो निशान, यहां से आपको प्रश्न देखने को मिलेगा। पूछ लेगा इसके ट्रांसफर के बाद कितने जज हो गए, इस प्रकार पूछ सकता है, इससे पहले कितने जज थे। तो अपने तीन जजों की सिफारिश है जो चीफ जस्टिस डीवीआई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में हुई है। उसमें गुजरात हाईकोर्ट के जस्टिस हैं समीर जी दुबे, व पंजाब व हरियाणा के जस्टिस हैं अरुण मोगा, तेलंगाना की जस्टिस है मुनरी लक्ष्मण। और राजस्थान में इसके ट्रांसफर के बाद जजों की संख्या हो जाएगी सैंतीस। साथियों ये तीन जज हैं, इनके बाद अगर इनका ट्रांसफर हो गया तो जजों की संख्या सैंतीस हो जाएगी। या वर्तमान में हो गई, मतलब है वर्तमान में कितनी है, चौंतीस है। और तीन कौन है, गुजरात हाई कोर्ट के हैं जस्टिस समीर जी, वह पंजाब व हरियाणा कोर्ट के हैं अरुण मोगा, व तेलंगाना की है मुनरी लक्ष्मण। ये तीन होंगे। इसके आने के बाद जजों की संख्या अपने राजस्थान हाई कोर्ट में सैंतीस हो जाएगी। ये प्रश्न था, सिफारिश किसने की आपसे पूछ सकता है, डीवीआई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में हुई, कितने की की, तीन की की। इनसे पूछ सकता है कि जो तीन आए हैं वो कौन से हैं, तो मैंने आपको उनका जो गुजरात हाई कोर्ट के हैं जस्टिस समीर दुबे, व पंजाब व हरियाणा के अरुण मोगा, व तेलंगाना की है मुनरी लक्ष्मण। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगले Question पर बात करेंगे। ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, शानदार प्रश्न है, आपको आगामी प्रतियोगी परीक्षा में ये देखने को मिल सकता है। Question है कि हाल ही में, इसके स्टार लगा लो, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, छपने लायक Question है। हाल ही में टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी द्वारा प्रदेश के किस अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व बनाने की जो मंजूरी दे दी गई, तो अपने कुंभलगढ़ जो वन्य जीव अभ्यारण्य है उसको अब टाइगर रिजर्व बनाने की मंजूरी है, जो नेशनल यानी tiger conservation authority of tiger conservation authority ने इसकी मंजूरी दे दी है। तो इसका आंसर रहेगा कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य को। इसका क्षेत्रफल रहेगा, आपसे पूछे क्षेत्रफल कितना होगा, सत्ताईस वर्ग किमी में ये बनेगा। अब वहाँ से तो मंजूरी मिल गई है, अब देखने वाली बात रहेगी कि प्रदेश सरकार इस पर कितना कार्य करती है, उसके बाद इस पर कार्य करेगी तो अपने को ये कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य ये टाइगर रिजर्व के रूप में देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले Question पर अपने बात करेंगे। प्रदेश में मिनी सचिवालय कहाँ बनेगा? तो ये मिनी सचिवालय बनेगा नवलगढ़, झुंझुनू के नवलगढ़ में बनेगा। मिनी सचिवालय कहाँ बनेगा? तो आपका आंसर होना चाहिए नवलगढ़ में बनेगा। इसके लिए जो बजट है वह 11 करोड़ का रहेगा। इसमें ऐसा ही बताया गया कि प्रदेशवासियों को, वहाँ के क्षेत्रवासियों को सुविधा मिले, इसके लिए इसका निर्माण किया जा रहा है। इसके लिए मुख्यमंत्री ने जो बजट है वो 11 करोड़ का स्वीकृत किया है। अगले Question पर अपने बात करेंगे। हमारी प्रतियोगी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। प्रदेश में प्रतियोगिता परीक्षा में नकल रोकने के लिए सुरक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए कितने करोड़ के बजट की स्वीकृति है जो मुख्यमंत्री जी ने दी है? तो सत्ताईस पॉइंट अठहत्तर करोड़ रुपए की स्वीकृति मुख्यमंत्री ने दी है। इस प्रकार का प्रश्न आगामी प्रतियोगी परीक्षा में पूछा जा सकता है। सरकार ऐसा करेगी कि जागरूकता फैले, इस प्रकार का प्रश्न इसलिए पूछ सकती है। प्रतियोगिता परीक्षा में नकल रोकने के लिए सुरक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए कितने करोड़ के बजट की स्वीकृति दी गई? सत्ताईस पॉइंट अठहत्तर करोड़ की दी गई। इसका उद्देश्य क्या रहेगा? प्रतियोगी परीक्षा में होने वाली नकल की प्रक्रिया को रोकना इसका प्रमुख उद्देश्य रहेगा। इसके लिए स्कूलों और वहाँ जहाँ भी सेंटर होंगे वहाँ पर कैमरा, सीसीटीवी व फिंगरप्रिंट की भी व्यवस्था सरकार द्वारा करने का प्रयास किया जाएगा। साथियों आगे बढ़ेंगे, अपने अगले Question पर बात करेंगे। राजस्थान प्रीमियर लीग में सबसे महँगा खिलाड़ी कौन बना? हाल ही में राजस्थान प्रीमियर लीग के लिए जो खिलाड़ियों की नीलामी हुई थी उसमें कौन सबसे महँगा खिलाड़ी बिका? तो दीपक हुड्डा है, वह सबसे महँगे खिलाड़ी बिके और उनकी कीमत थी पंद्रह पॉइंट पचास लाख रुपए में इसको जयपुर इंडियंस ने खरीदा है। इसमें कितनी टीमें भाग ले रही है? तो इसमें छह टीमें भाग ले रही हैं। दूसरे महिपाल लोमोर जो लोमरोर हैं वो बिके थे पंद्रह लाख रुपए में। इसमें छह टीम भाग ले, ले रही है। राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन इसका आयोजन करवा रही है। इसका शुरुआती मुकाबला जोधपुर में होगा और फाइनल मुकाबला जयपुर में होने की संभावना बता रही है। राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं वैभव गहलोत। ये भी थोड़ी जानकारी मैंने आपके साथ इस पर्सन से अलावा थी वो शेयर कर दी साथियों। आगे बढ़ेंगे, अगले Question पर अपने बात करेंगे। सरकारी विद्यालय के विद्यार्थियों में गुड टच बैड टच विकसित करने के लिए स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? लिख लो, छपेगा। आगामी प्रतियोगी परीक्षा होनी है, उनमें यह प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। Question है, सरकारी विद्यालयों में विद्यालय के विद्यार्थियों में good touch and bad touch विकसित करने के लिए स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? तो आंसर होगा सुरक्षित स्कूल सुरक्षित राजस्थान। इसका उद्देश्य है कि सुरक्षित राजस्थान में जो कुछ अवांछनीय घटनाएँ हो रही है उसके प्रति बच्चों को बताया जाए कि क्या सही है, क्या गलत है, उस प्रकार बच्चों को सही मार्ग पर ले जाया जाए। इसके लिए प्रत्येक विद्यालय में एक शिक्षक को मास्टर ट्रेनर के रूप में विकसित किया जाएगा, यानी एक शिक्षक को चुना जाएगा, उसको एक मास्टर ट्रेनर के रूप में प्रशिक्षित किया जाएगा और वह आगे बच्चों को इसके बारे में पाठ पढ़ाएगा। यानी क्या है, good touch and bad touch विकसित करने के लिए स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा अभियान है सुरक्षित स्कूल सुरक्षित राजस्थान। यानी प्रत्येक बच्चा होता है वही स्कूल में अगर अच्छे संस्कार सीखेगा तो वह समाज में अच्छे संस्कार देगा, इसी से बढ़िया और आसपास का माहौल बढ़िया रहेगा। इसलिए शिक्षा विभाग ने इस पहल को शुरू किया है। साथियों आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर अपने बात करेंगे। प्रदेश में पानी के सोलर प्लांट लगाए जाएँगे, इनकी शुरुआत पायलट प्रोजेक्ट के रूप में कितनी जिलों से होगी, इंपॉर्टेंट है। ये तीन जिले हैं, उन पे अपने बात करेंगे। एक तो अन्ना सागर झील है, इसमें दो मेगावाट का लगेगा, और फाय सागर झील है अजमेर, उसमें भी दो मेगावाट का लगेगा। मान सागर झील है जयपुर की, इसमें एक वाट का लगेगा। उपयोग क्या होगा इसका, सस्ती बिजली के लिए पानी में सोलर प्लांट लगाए जा रहे हैं। यानी पायलट प्रोजेक्ट पर एक बार इनको ट्राई करके दिया देखा जाएगा, अगर सक्सेस मिलती है तो आगे अन्य झीलों पर भी इसको लगाया जाएगा। तो तीन झीलें हैं, शुरुआत में अन्ना सागर झील अजमेर में, इसमें दो मेगावाट का, फायज सागर झील है अजमेर में, इसमें दो मेगावाट का, और मान सागर झील जयपुर में एक मेगावाट का लगाया जाएगा। यानी पानी के सोलर प्लांट, पानी में सोलर प्लांट लगाए जाएँगे। इनकी शुरुआत कहाँ से हुई है, तो तीन जिलों से हुई है। ये मैंने आपके साथ इस प्रश्न की जानकारी शेयर कर दी, इसका उद्देश्य भी बता दिया। तो साथियों इस सेशन में मैंने आपके साथ ये Rajasthan Current Affairs के महत्वपूर्ण शेयर प्रश्न शेयर किए। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लग रही है तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। अगर कोई आप सुझाव सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में सुझाव दे सकते हैं। अगर आप राजस्थान की प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो सुजस बुलेटिन आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण रहता है। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर डेली सुजस बुलेटिन का विस्तृत व्याख्या मेरे द्वारा कराई जाती है, इसलिए आप Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमसे जुड़िएगा। धन्यवाद।